दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr Shanker Singh और आप सबका स्वागत करता हूं Dr Shanker VetVirtual Classes में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम हमेशा कोई एक नई वीडियो लेके आते हैं और आज हम एक इम्पॉर्टेंट डिजीज़ की चर्चा इस वीडियो के माध्यम से करने वाले हैं। आप लोगों को आजकल एक कॉमन बीमारी मिलती है जिसमें जानवर जो है अपने आगे के पैरों को ऐसे क्रॉस करके खड़ा होता है, या आप कह सकते हैं कि वो घुटनों पे चलता है। तो ये कई लोगों का अपना अपना हाइपोथेसिस है, लेकिन एग्जैक्ट रीजन लोग इसको नहीं जान पाते हैं और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको एस्केप कर लेते हैं और उसको इग्नोर करते हैं, इसलिए इलाज में सक्सेस नहीं मिलता है। तो अगर आप क्रॉस लेगिंग की बात करें cattles में, अगर कोई भी क्रॉस लेग करता है और सडन अपीयरेंस हुआ है, मतलब कि एकाएक ऐसा हुआ है, तो ये इंडिकेट सिंपली करता है, ये हिस्ट्री इंडिकेट करती है कि उस एनिमल के चेस्ट में कहीं पेन है, यानी थोरेसिक कैविटी में कहीं पेन हो, चाहे उसका रिब्स टूट गया हो, खूंटे पे गिर गया हो, या हाइड्रोथोरेक्स हो, या चेस्ट में किसी भी तरह का पेन होगा, तो एनिमल जो है कॉमनली क्रॉस करके अपने लेग को खड़ा होता है, जिससे कि उसके इस में चेस्ट के एरिया में स्पेस ज़्यादा मिलता है और उसको दबाव महसूस नहीं होता है। तो ये तो फर्स्ट इंस्टेंस है अगर सडन हुआ है तो। लेकिन कोई लगातार कई दिनों से, कई महीनों से कोई जानवर है जो क्रॉस करके लेग को खड़ा हो रहा है और जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, या अपने घुटने पे भैंस है वो चल रही है, तो ज़्यादातर लोगों को लगता है कि उसको लेमिनाइटिस या Lameness होगा। लेकिन एक जो कॉमन प्रेजेंटेशन है जिसे milk lameness या milkleg कहते हैं, उसका लोग ध्यान नहीं देते हैं। उस पर हमें विशेष ध्यान देने की ज़रूरत होती है। अगर कोई क्रॉस लेग कर रहा है तो इसका मतलब है कि अपने वो वेट को अपने पैर, आगे के पैरों पे जब देता है तो उस समय वो उसे पेन महसूस होता है, खास करके एक्सट्रीमिटीज़ में जो मेटाकार्पल बोन होते हैं उस पे जब प्रेशर आता है तो उसमें पेन होता है। तो एनिमल दोनों को वेट को शिफ्ट करने के लिए, ताकि सेंटर में वेट ना रहे, अपने लेग को क्रॉस कर लेता है या अपने घुटने पे फिर बैठ जाता है। तो ज़्यादातर ये चीज़ जो है वो आप देखेंगे तो लैक्टेटिंग एनिमल में मिलता है, जो कई महीनों से दूध दे रही हैं या जिन्होंने कंसीव नहीं किया है। इस भैंस में आप देख रहे हैं जो कि लेग को क्रॉस कर रही है और इसके ऑनर का जो हिस्ट्री था वो कह रहा था कि लगभग पंद्रह महीने से ये दूध दे रही है और अभी भी दस लीटर दूध देती है और इसने कंसीव भी नहीं किया है। तो ऐसा होता क्यों है, इसके बारे में जब हम लोग जान लेंगे तो आपको पहचानना आसान हो जाएगा और इलाज करना आसान हो जाएगा।
तो जो भी लैक्टेटिंग एनिमल्स हैं, जब मिल्क प्रोडक्शन शुरू होता है तो शुरुआत के एक महीने तक उनके बोन्स से डिमिनरलाइजेशन चालू होता है। कहने का मतलब ये है कि उनकी हड्डियों से कैल्शियम निकल के ब्लड में आता है और वो कैल्शियम दूध को बनाने में इस्तेमाल होता है। लेकिन कुछ दिनों के बाद फिर से मिनरलाइजेशन होने लगता है, यानी कि जो हड्डियों में मिनरल का डिपोजिशन है, कैल्शियम का डिपोजिशन है, वो रिवर्स होने लगता है। लेकिन कुछ जानवरों में ये रिवर्सल प्रोसेस नहीं होता है और उनकी मिल्क की प्रोडक्टिविटी ज़्यादा रहती है, कंटिन्यू लगातार दूध देते रहती है। या कुछ केसेस ऐसे भी मिलेंगे जो एडवांस प्रेगनेंसी में आ गए हैं, प्रेग्नेंट हो गए हैं और लैक्टेटिंग भी हैं, तो लैक्टेशन के लिए भी वहाँ कैल्शियम रिक्वायर्ड हो रहा है, उसके फीटस को बनने के लिए भी कैल्शियम रिक्वायर्ड हो रहा है। उस कंडीशन में आपको देखें देखने को मिलेगा कि बोन का osteoporosis हो जाता है, यानी कि बोन से कैल्शियम निकल के खून में आता है और फीटस को सप्लाई करता है, साथ ही साथ दूध के लिए बनाता है। तो जो बोन की सॉफ्ट हार्डनेस है वो कम हो जाएगी और बोन जो होता है वो सॉफ्ट हो जाता है, यानी कि फ्रेजाइल हो जाता है, एकदम इजीली टूटने के लायक हो जाता है। इसे हम लोग osteoporosis कहते हैं, यानी कि बोन से मिनरल्स का निकल के ब्लड में आ जाना, वहाँ पे रिपोजिशन नहीं हो रहा है। तो अब उस कंडीशन में होता क्या है कि जब बोन सॉफ्ट हो जाएगी तो उसको वेट बियरिंग नहीं होगा, वेट बियरिंग नहीं होगा तो आगे का पोर्शन जो है उसको मेटाकार्पल पे पेन होना शुरू हो जाता है। इसलिए जानवर क्या करेगा कि अपने मेटाकार्पल को मोड़ लेगा और कहते हैं ना, जैसे हम लोगों का तो मेटाकार्पल यहाँ है लेकिन उनका नी जैसा होता है, हमारे जैसा टेक्सचर नहीं है, तो मेटाकार्पल बोन पे वो नी पे अपने चलना शुरू कर देता है। इसके पीछे जो सबसे बड़ा रीज़न है वो एक तो कैल्शियम डेफिशिएंसी है, यानी कि उसके डाइट में कैल्शियम कम है, या दूसरा जो मेजर रीज़न होता है वो विटामिन डी का डेफिशिएंसी होता है, यानी कि किसी भी तरह से अगर विटामिन डी की कमी हो जाए एनिमल को, या उसके डाइट में नहीं है, जैसे कि धूप में सूखा हुआ चारा उसको अगर नहीं मिल रहा है, या ज़्यादातर आप देखेंगे तो विंटर सीजन में ये प्रॉब्लम अक्सर मिलती है जब धूप तेज़ नहीं होती है, या जानवरों को ज़्यादातर बाड़े में बांध के रखा जाता है, अंधेरे में रखा जाता है जहाँ पे धूप का एक्सेसिबिलिटी नहीं होता है और वो लैक्टेट करती हैं, उस समय ये विटामिन डी डेफिशिएंसी में अक्सर एनिमल रहते हैं और उनके मेटाकार्पल बोन में प्रॉब्लम होता है। osteoporosis के लिए जो बोन ससेप्टेबल हैं, यानी कि जिस बोन से सबसे ज़्यादा कैल्शियम निकलता है वो ट्राबेकुलर बोन होते हैं, स्पाइन के बोन होते हैं, वर्टिब्रल स्पाइन जो होता है उसका बोन होता है, पेल्विस का होता है, ह्यूमरस का होता है। लेकिन जो वेट बियरिंग है वो मेटाकार्पल पे होती है, तो मेटाकार्पल में अक्सर पेन रहता है, ह्यूमरस के फ्रैक्चर होने की संभावना रहती है।
तो अगर किसी एनिमल को ज़्यादा दिन तक लगातार डार्क में रखेंगे, या आप देखेंगे कि जिसका स्किन कलर डार्क है, जैसे भैंसों में कॉमन प्रॉब्लम है, कैटल में कम है। कैटल में भी अगर आप उसको कंबल उड़ा के जाड़े के दिनों में रखते हैं, धूप में नहीं जाती है, सन ड्राइड उसको चारा नहीं मिलता है, तो वहाँ पे कैल्शियम डेफिशिएंसी हो जाती है। साथ ही साथ वो उसका मिल्क प्रोडक्शन हाई है तो कैल्शियम का ड्रेन होते रहता है। तो इस तरह से जो उसकी बोन है वो सॉफ्ट हो जाती है और एनिमल जो है अपने घुटने पे चलने लगता है। इसे milkleg कहते हैं या milk lameness कहते हैं। तो इसका एक और क्लू होता है, अगर इसे आप कहेंगे तो osteoporosis कह सकते हैं जब एडल्ट एनिमल हो जाएगा तो, या आप इसे Osteomalacia भी कह सकते हैं। इसका एक और क्लू मिलता है आपको टिपिकल, जब जानवर चलता है तो उसकी हड्डियों से कड़कड़ की आवाज़ आती है, यानी जो भी जानवर अगर चल रहा है और हड्डियां कड़कड़ की आवाज़ पैदा कर रही हैं चलते समय, तो इंडिकेट करता है कि उसके हड्डियों में सॉफ्टनेस है, उसके हड्डियों में मिनरलाइजेशन नहीं है, उसकी हड्डियों में कैल्शियम की कमी है। तो इस कैल्शियम को पूरा करने के लिए सिर्फ कैल्शियम खिला के आप पूरा नहीं कर सकते हैं। जैसे कि मैं बता रहा था कि मिनरलाइजेशन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है वो है विटामिन डी। तो विटामिन डी का सोर्स आपको सप्लाई करना पड़ेगा, या आप ट्रीट करना चाहते हैं उस एनिमल को तो विटामिन डी थ्री सबसे बेस्ट थेरेपी माना जाता है। और विटामिन डी थ्री में आप देखेंगे तो वेटनरी साइंस में vitamin A D E combination में आता है, जो कि सूटेबल नहीं है। विटामिन ई ए और विटामिन डी एक दूसरे के विपरीत काम करते हैं बोन्स के लिए खास करके। इसकी चर्चा हम किसी और वीडियो में करेंगे, लेकिन इतना मान लीजिए कि सिर्फ सोल जो विटामिन डी का प्रिपरेशन है उसको हमें यूज करना है। तो मैं खुद विटामिन डी का जो प्रिपरेशन ह्यूमन में आता है, अराचिटॉल के नाम से आता है, उसका इस्तेमाल करता हूँ। इसका डोज अगर आप देखेंगे तो कैटल में 10 से ग्यारह हज़ार यूनिट पर केजी बॉडी वेट होता है, यानी 10 किलो और 100 किलो वजन के लिए आपको लगभग 10 लाख यूनिट देना होगा। अगर आपकी गाय 300 किलो की या 400 किलो की है, 300 किलो की है तो 30 लाख यूनिट देना पड़ेगा, 400 किलो की है तो 40 लाख यूनिट देना पड़ेगा। ह्यूमन में जो यूनिट में आता है वो 3 लाख और 6 लाख का आता है। तो 6 लाख यूनिट का जो एराचिटॉल इंजेक्शन है वो 15 mg का होता है और 6 लाख भी उस पर लिखा रहता है, आप देख सकते हैं। जो 6 लाख यूनिट का इंजेक्शन है उसका 5 अगर एम्प्यूल यूज़ करते हैं तो लगभग 30 लाख वो यूनिट हो जाता है। और उसको सबक्यूटेनियस सिंगल इंजेक्शन आप लगाएं, फिर उसके बाद अगर आपको रिपीट करना है तो इसको 15 दिन के बाद रिपीट किया जाता है। साथ ही साथ अगर आप उसमें इंजेक्टेबल कैल्शियम प्रिपरेशन देते हैं, जैसे कि इंटाकैल आईएम हो गया या कैल्सीमस्ट इंजेक्शन जो आता है, इनमें आप देखेंगे तो कैल्शियम भी है, विटामिन डी भी है, लेकिन विटामिन डी की जो मात्रा है वो कम है। तो आप इनका भी इस्तेमाल साथ में रेगुलरली 5 से 7 दिन तक करेंगे, फिर वहाँ पे कैल्शियम का मिनरलाइजेशन जो होगा वो तेज हो जाता है।
इसके साथ साथ आपको ओरल सप्लीमेंटेशन भी कैल्शियम का देना चाहिए। कैल्शियम का रोल सिर्फ बोन के लिए ही नहीं है, ये रिप्रोडक्शन के लिए भी है। जैसा कि मैं बता रहा था कि जो ये भैंस है ये करीब पंद्रह महीने से दूध दे रही है और कंसीव भी नहीं कर रही है, तो इसका मतलब इसमें रिप्रोडक्टिव फेलुअर भी है। तो आप ओरल कैल्शियम वहाँ पे ऐड कर सकते हैं और जब आप विटामिन डी का इंजेक्शन देंगे उसके बाद ओरल कैल्शियम देंगे, जैसे कि लैक्टेड आता है जिसमें मिनरल के साथ भी है, एनर्जी भी है, या आप ऑस्टोवेट भी फोर्ट जो आता है इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सारे कैल्शियम को ओरली लगातार तीन एक महीने से लेकर के दो महीने तक देंगे तो रिवर्सल हो जाता है। पेन को मेंटेन कर कंट्रोल करने के लिए आपको तीन से पाँच दिन तक कीटोप्रोफेन ऐड कर लेना चाहिए। नियोप्रोफेन के नाम से आता है, इसका 15 एम एल सफिशिएंट होता है एडल्ट कैटल के लिए और 15 एम एल तीन से पाँच दिन तक लगातार इंट्रामस्कुलर आप लगा सकते हैं। पाँच दिन से ज़्यादा इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, अदरवाइज इसके सेकेंडरी कंसिक्वेंसेस आते हैं। तो अगर आपने सस्पेक्ट कर लिया है कि यहाँ Osteomalacia है, बाकी कोई चीज़ नहीं है, लेमिनाइटिस नहीं है, तो आप इन जो मैं बता रहा हूँ इन दवाओं का इस्तेमाल करके जो घुटने पे चल रही है या लेग को क्रॉस करके चल रही है उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। एक और मिनरल होता है जो बोन के मिनरलाइजेशन के लिए इम्पोर्टेंट होता है, वो होता है कॉपर। तो कभी-कभी कॉपर और कैल्शियम दोनों साथ-साथ डिफिशियंट रहते हैं, उस केस में आपको कॉपर के जो प्रिपरेशन आते हैं उसका सिंगल शॉट, जैसे क्यूरान नाइन आता है, थ्री एम एल कॉपर ग्लाइसिनेट, इसको ब्रिस्केट में लगाया जाता है। इसके लगाने का तरीका अलग है, ब्रिस्केट में लगाना है, सिंगल शॉट लगाते हैं तो क्यूरान नाइन आप यूज कर सकते हैं। या आप चाहें तो आपको लगता है कि कॉपर डिफिशियंसी है, उसके चलते कोलाजन नहीं बना है और उसके ज्वाइंट जो है सूजे हुए हैं, तो वहाँ पे कॉपर डिफिशियंसी सस्पेक्ट किया जाता है और घुटने पे चल रही है, तो वहाँ पे आप जो मल्टी मिनरल जो ट्रेस मिनरल्स आते हैं, स्टीमबिट के नाम से आता है, इसका भी फाइव एम एल सिंगल शॉट आप लगा सकते हैं। तो ये तो हो गया कि आपने डिटेक्ट कर लिया है कि कैल्शियम का प्रॉब्लम है या कॉपर का है, तो दोनों को कंबाइन करके आप ट्रीट कर सकते हैं। एक और प्रॉब्लम रहता है, अगर मेडियल सोल में या आप कह लीजिए मेडियल क्लॉ में जो हूफ होता है, हूफ के अंदर अगर अल्सरेशन हो गया है, किसी भी तरह से उसके जानवर के हूफ के अंदर अल्सरेशन हो गया है, उस समय भी वो अब मेडियल सोल में अगर होगा तो लेग को अपने क्रॉस करके खड़ी होती है। लेकिन विशेष ध्यान देने वाली बात ये होती है, अगर क्रॉस कर रही है इसका सिंपल सा मीनिंग है आगे के दोनों पैरों में पेन है, यानी कि बाइलेटरल, अगर दोनों के दोनों पैरों में क्लॉ में अगर अल्सर होगा तभी ये क्रॉस करके खड़ी होगी। अगर एक लेग में प्रॉब्लम होगा तो उसको लिम्प करेगी या उठा के रखेगी, क्रॉस करके नहीं होगी। तो जैसे मैं बता रहा था कि Osteomalacia है या osteoporosis है, जहां बोन की डेंसिटी कम हो गई है, हार्डनेस कम हो गई है, उसके चलते पेन है, तो दोनों ही पैरों में बराबर का पेन रहता है, तो इसलिए वो क्रॉस करेगी या घुटने पे खड़ी हो जाएगी। तो अगर बाइलेटरल अल्सरेशन है हूफ में, हूफ के प्लांटर सोल में अगर अल्सरेशन है तो उस समय भी आप देखेंगे कि जो आगे वाले पैरों को वो क्रॉस करके खड़ी होती रहेगी। तो इसलिए एक बार हूफ का एग्जामिनेशन कर लेना चाहिए। और अगर आपको हूफ में अल्सरेशन मिलता है तो उसको फिर ट्रिम करना पड़ता है और अल्सर के एरिया को क्रेटर जैसा बना देना होता है, उसको स्ट्रीम करके क्रेटर बना देते हैं तो बीच में अल्सर पड़ जाता है और चारों तरफ से एक क्रेटर जैसा बन जाता है ट्रिमिंग के बाद, जिसके चलते उस पर प्रेशर नहीं आता है और फिर पेन नहीं होता है, तो फिर एनिमल नॉर्मल हो जाता है। इसके साथ साथ अगर आप अल्सरेशन सस्पेक्ट कर रहे हैं तो आपको स्पेसिफिक प्रोटीन डाइट, खास करके जिसमें मेथियोनिन और सिस्टीन रहे, उसका एडिशन करना चाहिए। साथ ही साथ आपको बायोटीन जिसमें रहता है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं हुप के सिंथेसिस में हेल्प करती हैं और नॉर्मल मेंटेनेंस के लिए रिक्वायर्ड होती हैं। तो ये इन सारी चीज़ों को इस्तेमाल करके जब भी आपको क्रॉस लेग कंडीशन मिले या अपने घुटने पे चलने वाली जानवर मिले तो उसका इलाज कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आपको फील्ड कंडीशन में ज़रूर मदद करेगा। तो मेरे साथ बने रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए अगर आपको पसंद आता है, ताकि मेरे हर नए वीडियो आप तक पहुंच सके। मेरे साथ रहने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, थैंक यू.